नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत हैं दोसों आप शबी को बता दे कि आपके जिवन की एक-एक पूल ना खोल दू तो फिर कहना जिए दोसों बश आज के इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंति तक अगर ध्यान से देख लेंगे तो दोसों हम जुनकाल की हर एक शच बात बात इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आपके जुनकाल ने क्या बात हैं करना चाहिए क्या नहीं कर देंगे बशर्दे दोसों हम आप शुबी से यहीं निविदन करते हैं कि आज की वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और शुरूस लेकर अंत तक ध्याँश देखेगा क्यों दोसों माप शुबी को बचा दें कितनी बड़ी वीडियो बहुती मेहनत करके हमारी टीम दोरा न दोसों तो दोसों वीडियो को शुरूस लेकर अंत तक ध्याँश देखेगा दोसों हम आपको यह बात भी बता दी कि आज की वीडियो में जो बातें आपको पता चलने वाली हैं दोसों इन बातों को खिशी और के शाथ बिल्कुल भी शेयर ना करें और शाथ ही आपको बत दें भगवान महाकाल का सच्चे शिवसंकर का आपको शीधा शिरबात प्राप्त होगा तो जली दोस्तों वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तों आपके अंदर सबसे पहला गुन कि आप शब जो हैं बहुती द्रीव और कठोर दिल के इंशान होते हैं कभी भी अपने आप को किशी से कम नहीं शमझते नमर दुश्रा आपके अंदर चल और कपट देखने को नहीं मिल सकता कभी कबारेशा होता है जो वेक्ति आपके शत चल भी करते हैं आप उन्हें माफ भी कर देते हैं नमर तिश्रा कि आप लोग धर में बहुत ही ज़्यादा आस्ता रखते हैं भक्ति बाप और आपको बहुत ज़्यादा विश्वास होता है नमर चार आपके राशी के जितने भी जाता के उनके अंदर कभी भी भेदभाव और लालस देखने को नहीं मिलते आपके राशी के जाता कभी कभी भी किसी चीच की लालस नहीं करते जो भगवान ने दिया है उशी में आप खुश रहते ही आपका मानना है कि बगवान जो भी हमें देना चाहता है हमें वह शिवकार है आप किशी के धन दोलत को देखकर किशी की तरप उनकी खुशियों को देखकर निंदा नहीं करते हैं शुप अपने कर्म को करते रहते हैं और अपने कर्म पर विश्वास करते हैं और जो मिलता है उन्हें आप बहुत ही श्विक्षा से शुवकार करते हैं नम्मर शिक्स आपकी राशी के जितने भी जातक है हमेशा शुकी जिवर वैतित करते हैं बले ही इनके जिवनकाल में बहुत ज़्यादा भागदोड बहुत ज़्यादा चिंताएं होती हैं लेकिन फिर भी आपकी जोन में हमेशा आप अपने कर्मों के नुशार अच्छे जी कोई कदम नहीं उठाते जो भी कार आपको करना होता है पहले उसकी जड़ तक जाते हैं उसके बाद ही कोई निर्ले लेते हैं वह दोस्तों यह आपकी सबसे अच्छी आदत है और इन्हीं आदत के चलती आपको मान शमान भी प्राप्त होता है नमर शाथ आपकी राशी की जो भी जातक है आप लोग हमेशा पेटों की रोग और गुपतांगों की रोग शे परिशान होते हैं आपकी जुनकाल में हमेशा पेटों की रोग और गुपतांगों की रोग आपको परिशान करते रहते हैं नम्मर आठ आप शुन कर चोग जाएंगे कि आपको यह चिशकेशे पता, जिया दोस्तों हम आपको बता दें कि आपके गुप्टांगों पर काले तिल का निशान अवशी देखने को मिलता है, दोस्तों यकी नाई तो अजमा कर दिख लेना नम्मर नाईन, आपकी राशे के जातक में बहुती नियाई देखा जाता है, आप लोग नियाई पीरी होते हैं, अपना हो या फिर पराया हो, शबी को एक शमान समझते हैं, नियाई के किलाब आवाज उठाने वाले आप लोग होते हैं, या जो भी फिशला करते हैं, शही और परश्चत करते हैं, चाहिए किसी को अच्छा लगे या पिर किसी को ब्राव, नम्मर दर्श, आपकी राशे के जो जातक होते हैं, वो हशुक मिजाज क्यों होते हैं, आप लोग बहुत ज़्यादा को होते हैं, आपकी राशे के जितने भी जातक होते हैं, मस्ती मिजाज मे रहती है यहां देखा जाता है नम्मर 11 आप लोग बहुत ही ज़्यादा द्यालू और इमंदार होते हैं आपके द्वार पर कोई कुछ मांगने क्यों आजाए आप उन्हें खाली हाथ नहीं भेशते मदद के तोर पर आप कुछ ना कुछ अवशी उन्हें शाहता करते हैं नम्मर 12 आपके राशी के जो जातक होते हैं दुखों का शामना इसलिए करते हैं क्योंकि दोस्तों हमेशा अशा देखा गया है कि आप दूसरे के चक्कर में फंशाते हैं और बात में आपको पस्ता ना पड़ता है कभी कबार दूसरों के चलते तो आप बदनाम भी हो साते हैं दंड भी भरते हैं जै दोस्तों उनके चलते आप उनकी शजाओं को खुद भुगत लेते हैं जै दोस्तों नमर 13 आपका यह गुन है कि आपके राशी के जितने भी जातक हैं हमेशा शाप शरल और कुशलता पुरुवकर राजनेती करते हैं किशी के कपट लेकर किशी के दिल को ठेश पहुँचा कर आप कोई भी राजनेती नहीं करते हैं बिल्कुली शाप दिल से शाप शाप मुह पर बोल देते हैं जिया दोस्वों युपांती नम्मर चोधा गुनिया है कि आपको हमेशा बुराया मिलती है चाया आप किशी के शाथ किसना भी अच्छा क्यों ना कर लें लाश्ट में एंड में आपके शाथ गलत होता ही है और आप इने बरदाश भी करना नहीं चाहते नम्मर पंदर आप लोग हमेशा एसे इंसान से दुर रहना पशन करते हैं जो गलत वहवार की वेक्ति होते हैं जिनके अंदर गलत गुन होते हैं जो हमेशा बुरायों को ही शिक्छा समझते हैं अगर आप जान जाएं कि यह वेक्ति चोर है उच्छा का है तो दोस्वों आ आप कता ही उनके शात रहना पशन नहीं करते और उन्हें अप जल्द से जल अपने जिवनकाल से निकाल देते हैं नमर 16 आप लोग के उपर कितना भी बड़ा शंकट क्यों ना जाए आप लोग घपराते नहीं हैं आप लोग शिर्फ लड़ना जानते हैं अपने करतव पर जान होते हैं नमर 18 आप लोगों का देखना बोलना चलना उठना बिटना शब लोगों से अलग रहता है इसलिए ज्यादा तर लोग आपको बहुत ही ज्यादा पशंद भी करते हैं यह दोस्तों नमर 19 आपके आँखों में एक अलग शा दिबी शक्ति होता है जिसके कारण क आपके राश्ची के जातक हमेशा प्यार के और शम्मान की भूके होते हैं यदि कोई आपका शम्मान करते हैं यदि आपको कोई प्यार करते हैं तो आप खुशी से जूमने लगते हैं आपका दिल शा करता है कि आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं नमर अकेश अक्सर शा देखा गया है कि आप दुस्रों के लिए बहुत ज्यादा लकी शाविद होते हैं अगर आप कीशी के भी शाथ यात्रा पर जाते हैं या फिर कोई कारिशे बाहर जाते हैं तो उनका काम अवशी बन जाता है नम्मर बाईश आपकी राशी के जातक कभी भी अपने जिंदगी म दुसरों के दखल अंदाजी बरदाश नहीं कर सकते चाहे वो लग पार्णर से हो आपके घर परिवार से हो या पिर दोस्ती रिष्तिदारों में हो आप कभी भी अपने शमिशाओं में किसी और को देखना नहीं चाते किसी और की दखल अंदाजी देखना पशन नहीं करते कितने सी बड़ी सी बड़ी समश्या हो आप अपने से ही उन्हें शमाप्त कर लेते हैं नमर तईश आपकी राशी के जातक इमंदाल और मेहनती होते हैं आप लोग जो कहते हैं उन्हें पूरा करते हैं भले ही थोड़ा देर लगे लेकिन उन्हें पुरा ओश्य करते हैं नम्मर च्वबिस आप लोग बहुत ही ज़्यादा त्यागी भी होते हैं किसी के लिए अपना टाइम अपना इमोशन देने के लिए त्यार रहते हैं आप दूसरों की भावनाओं को समझते हैं उनकी कदर करते हैं नम्मर पचीज आपकी राशी की जोजातक है उनके अंदर यह देखा गया है कि टैलेंट कुट कुट कर भरा होता है चाहे वो राइनेती हो या पिर शिक्षा का कोई भी छेतर हो आप हर छेतर में अपना विजय का जंदा गारते हैं जिया दोसरों और बहुती बड़ा मुकाम भी हाशिल करते हैं नमर छबीर आप कितने भी बड़े क्यों न हो जाए आपके अंदर बच्पन का भोलापन अवशी देखने को मिलते हैं और इसी कारण लोग भी आपका फायदा उठाते रहते हैं जिया दोसरों तो आप अपने यूनकाल में इनका पदलाव करने की चाहत रखें कित जेशा देश है विशा भेश बनाना होगा जिया दोसरों क्योंकि लोहे को अक्षर लोहे की कारते हैं तो आप भी अपने शमाज को देखते हुए अपने नजरिया, अपने ढंग को अवशी बदलें नमर अठाइश, आपके अंदर एक एशा गून है, जो शबसे अलग और शबसे अच्छी है कि आप कभी भी किशे के अंदर काम करना ने चाहते हैं, अपना एक अलगी अस्तित्यों बनाना चाहते हैं जै दोस्तों, लोग की बुलामी करना आपको बिल्कुल ही पशंद नहीं आता चाहिए आप कोई भी छोटा कारि क्यों न करें, आप श्वेंग ही उन्हें तयार करना चाहते हैं जै दोस्तों, नमर 29, आपकी राशिकी जितने भी जातक है, कभी भी अपना अपमान बरदाश नहीं कर सकते हैं घाटा बरदाश कर सकते हैं नुक्षान बरदाश कर सकते हैं कोई आपको पेशा धन बैमानी कर ले आप वो भी बरदाश कर सकते हैं लेकिन अगर आपका अपमान हो जाए तो आप वह कतई ही बरदाश नहीं कर सकते नम्मर तीश आपके राशी के जितने भी जातक है अपने परिवार वालों के लिए जान निशावर कर देते हैं नम्मर तीश आपके राशी के जातक बुरायों से हमेशा डरते हैं आप इसलिए डरते हैं कि कोई जूटी उंगली ना आपके उपर उठा दे कोई आपके उपर कलंक न लगा दे आपके वज़े से किसी का दिल ना तूटे किसी के दिल में आपके लिए कोई शक ना पैदा हो क कोई आपके बुराई ना करता हो आप इनके लिए बहुत ही ज़्यादा डरते भी हैं नमर 32 शबसे बड़ा गुन आपके अंदर देखा गया है कि आप लोग जल्दे किशी को उपर बिश्वास नहीं करते जब तक आपका दिल कोई अगला व्यक्ती जीत नहीं लेता आपकी हर अनिक बात सटिक ना बेट जाए तब तक आप किशी को उपर बिश्वास नहीं करते और एक बार अधी किशी को उपर बिश्वास हो जाए तो शाथ जन्मों तक सलने की कश्मते खाते हैं नमर 33 आप लोग जोड़ तोड़ करने में बहुत ज़्यादा माहिर होते हैं अपना काम कैसे किसी और से निकलवाना हो ये आपके अंदर बहुत बड़ा गुन होता है आपनी मीठी बोलिशी अपने मीठी वैवार्शी आप उनसे अपना काम अवशी निकलवा लेते हैं या गुन आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर्शाबित होती है नमर 34 आपके राशी के जितने जातक हैं चाहिए वो कुमारे हो या फिर वो शादिश उदा हो आपकी जुनकाल में प्यार की कमी नहीं रहती इनके जीवन में थोड़े शमे के बाद कोईने कोई पार्टनर आ ज़्यादा तर पुत्री होते हैं या बहुत ही ज़्यादा अनुबाव करने के बाद देखने को मिला है यह दोसों हमने 35 गुनों के बारें बात किये लेकिन एक और गुना आप शिवी को बता दें कि आपकी राशी के जो ज़्यातक होते हैं और तमाल शमे में जितना भी ध ज़्यादा उसायों तेकर लेकर जाते हैं और लोग आपका नाम लेते हैं इतियास में आपका नाम राचा जाता है और इसी की वज़शी आप पूरी दुनिया पर शभी की दिलों में राज करते हैं तो दोस्तों आज का यह भावश्वानी आप शभी को केशा लगा कमेंड करके जरू बताईएगा वीडियो को लाइक करते हैं दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेश करतें ताकि और शियादिक जानकार यहां आप तक सब से पहले पहुंचे धन्यवाद